नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल सांगवान सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel All Coin में। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे हम Coin वर्सेस Tokan की। तो उससे पहले DISCLAIMER, crypto currency subject to market risk, आप अपने भी आप स्टडी कीजिए, एनालाइज कीजिए, उसके बाद ही कभी किसी भी प्रोजेक्ट में ज्वाइन कीजिए, क्योंकि प्रॉफिट लॉस है वो आपका अपना रहेगा, हम खाली इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाते हैं। ओके, तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे Coin वर्सेस Tokan की। काफी दोस्त इस मार्केट में हैं, काफी नए यूजर भी आ रहे हैं। ओके, तो डिफरेंस कैसे जाने कि कौन सा Coin है और कौन सा Tokan है, लेकिन सबसे पहले जानेंगे कि Coin कौन सा होता है और Tokan कौन सा होता है। जैसे ही हम क्रिप्टो Coin मार्केट कैप पे अब जब आते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत सारे क्रिप्टो Coin मिल जाएंगे, क्रिप्टो करेंसी मिल जाएंगी। और यहाँ पे आप चेक कर पा रहे हैं तकरीबन तकरीबन बीस हजार नौ सौ तीस, तकरीबन इक्कीस हजार क्रिप्टो एसेट है। ठीक है, आप Coin हैं जो आज की डेट में ट्रेड है मार्केट में, और 515 एक्सचेंजेस आज की डेट में आ, यहाँ पे हमें अवेलेबल हैं ट्रेडिंग के लिए। तो इस 21,000 Coin में से कौन सी करेंसी है जो 21,000 करेंसी है, ये इनमें से कैसे जाने कि ये Coin है ये Tokan है? तो दोस्तों पहले तो डिफरेंस जानते हैं Coin वर्सेस Tokan का। Coin वो होते हैं जिनके अपने पास खुद की ब्लॉकचेन हो, खुद का एक सॉलिड प्रोजेक्ट हो, खुद की एक टेक्नोलॉजी हो। ओके, लाइक जैसे बिटकॉइन है, बिटकॉइन के पास अपना खुद का ब्लॉकचेन है, ब्लॉकचेन। ओके, इथेरियम है, इथेरियम के पास अपनी खुद की ब्लॉकचेन है, ई आर सी ट्वेंटी जिसको हम बोलते हैं। Tokan क्या होते हैं? Tokan होते हैं जो दूसरे की ब्लॉकचेन और टेक्नोलॉजी को यूज करते हैं, उनको हम Tokan बोलते हैं। होप क्लियर हुआ होगा यहाँ पे। Coin वो जिनके अपने पास खुद के, खुद की ब्लॉकचेन हो, खुद का best project हो और खुद की टेक्नोलॉजी हो। Tokan वो होते हैं जो उसकी ब्लॉकचेन को, दूसरे की ब्लॉकचेन को यूज करते हो। <clears throat> Like जैसे यहाँ पे हम चार्ट में देख पा रहे हैं, ये इथेरियम है, इथेरियम के पास अपनी खुद की ब्लॉकचेन है, ई आर सी ट्वेंटी। आप जब भी कोई किसी एक्सचेंज पे जाते हैं और विड्रॉल करते हैं, लाइक जैसे एक छोटा सा एग्जांपल लेके चलते हैं, हम चलते हैं बाइनेंस पे। बाइनेंस पे हम गए और यहाँ पे अपने को यूएसडीटी विड्रॉल करना है। ठीक है, ये यूएसडीटी विड्रॉल करना है और यहाँ पे हमने यूएसडीटी डाल दिया और हम यहाँ पे नेटवर्क सेलेक्ट करते हैं ना कि किस नेटवर्क से आपको विड्रॉल करना है, तो हम यहाँ पे नेटवर्क सेलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे आपके पास काफी सारे जो हैं ब्लॉकचेन आ जाएंगे, चेन आ जाएंगी। तो ये सबसे ऊपर है B S S C, Binance smart chain. तो ये बाइनेंस का ब्लॉकचेन है, बाइनेंस की चेन है, बाइनेंस की स्मार्ट चेन से यूज करके आप विड्रॉल कर सकते हैं। ये नीचे है अवाक्स की, अवाक्स चेन यूज कर सकते हैं, बी एन बी है, बी ई पी ट्वेंटी, ये देखिए इथेरियम है, मैटिक है, सोल है, एक्स टी जेड है, तेजस, ट्रोन है, ट्रोन की ब्लॉकचेन। आप किस ब्लॉकचेन को यूज करना चाहते हैं, इनमें डिफरेंस क्या होता है दोस्तों?
आप इथेरियम की प्रेजेंट के टाइम पे अगर आप इथेरियम की ब्लॉकचेन यूज करते हैं तो यहाँ पे आप देखिए इसने क्लियरली यहाँ पे बोला है कि फीस लगेगा चार डॉलर, चार यूएसडीटी। बीएनबी के चले तो पॉइंट एट यूएसडीटी यहाँ पे फीस लगता है। तो ये फीस में भी डिफरेंस होता है, ब्लॉकचेन टू अदर ब्लॉकचेन और ब्लॉकचेन का फीस का भी डिफरेंस होता है। जो नई ब्लॉकचेन आ रही है वो पुरानी वाली ब्लॉकचेन को देख देख के अपने आप को अपग्रेड कर रही है और उसमें जो कमियां हैं उनको दूर कर रही हैं, इसलिए उनकी ट्रांजैक्शन फास्ट होती है और फीस भी कम होती है। जैसे पहले हमने इथेरियम यूज किया, इथेरियम बिटकॉइन की जो ब्लॉकचेन है वो थोड़ी सी स्लो है, उसके बाद इथेरियम की आई वो उससे फास्ट है, मैं बीएनबी की आई वो उससे फास्ट है, मैटिक की भी फास्ट है, सोल की आई। तो यहाँ पे देखिए डिफरेंस मिलेगा आपको इनका, तो सोल का भी सेम है, एक्सटीजेड का भी सेम है, और नीचे आप इसमें जाके चेक करेंगे ट्रोन का, तो ट्रोन का भी यहाँ पे देखिए आप कौन सी ब्लॉकचेन को यूज करना चाहते हैं। तो ये जितने भी हैं BSC, AVAX, BNB, Ethereum, Matic, Sol, XTZ और ट्रोन, इनके पास खुद के पास अपनी एक ब्लॉकचेन है। इस ब्लॉकचेन को आप यूज करके और इस ब्लॉकचेन किस चेन को यूज करके आप विड्रॉ लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इनके पास अपनी खुद की ब्लॉकचेन है, तो ये Coin है। अब हम चेक करें तो यहाँ पे बिटकॉइन के आप ऊपर क्लिक करते हैं, ठीक है। बिटकॉइन के पास अपनी खुद की ब्लॉकचेन है, ठीक है। और हम यहाँ पे चेक करें इथेरियम की, इथेरियम के पास भी अपनी खुद की ब्लॉकचेन है, ठीक है। लेकिन अब बात यह आती है कि जिसके पास हमने जाना कि खुद की ब्लॉकचेन है, खुद की टेक्नोलॉजी है, वो Coin है, वो Tokan है, नहीं सॉरी वो Coin है, Tokan कौन सा है? तो Tokan देखिए काफी दोस्त जानेंगे कि भी यहाँ पे आ, हम Coin मार्केट कैप पे आते हैं तो 21,000 क्रिप्टो करेंसी है, इनमें से कैसे जाने कि ये Coin है कि ये Tokan है? तो जो भी आप Coin मार्केट कैप पे आके चेक करते हैं ना, तो उसके सामने यहाँ पे देखिए जैसे ये इथेरियम है, इथेरियम के नीचे देखिए रैंक है टू और टू रैंक के सामने लिखा हुआ है Coin, दिख गया यहाँ पे ये Coin लिखा हुआ है, तो इसका मतलब इसके पास अपनी खुद की एक ब्लॉकचेन है। तो इस तरह से आप आसानी से इसको चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये Coin लिखा हुआ है, ठीक है। अगर इसके बजाय अगर दूसरे किसी Coin को हम क्रिप्टो को चेक करते हैं बैक आके और हम चेक करते हैं कोई दूसरा इसके विपरीत चेक करते हैं जिसमें हमें चेक करना है कि Tokan कौन सा है, Coin कौन सा है, तो यहाँ पे नीचे आएंगे और नीचे आके यहाँ पे अगर हम क्लिक करें शिबा इनू पे, और थोड़ा सा स्लो है, नेटवर्क का इशू लग रहा है, तो यहाँ पे आप हम चेक कर सकते हैं। जैसे सोल है, सोल के पास अपनी खुद की ब्लॉकचेन है, और यहाँ पे देखिए हमने सिब को ऑन किया है और।
तो यहाँ पे देखिए Tokan लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है Tokan. इसके पास अभी खुद की ब्लॉकचेन नहीं है, खुद की टेक्नोलॉजी नहीं है, प्रोजेक्ट तो हो सकता है खुद का, लेकिन अब इसके पास खुद की टेक्नोलॉजी या ब्लॉकचेन नहीं है, इसका मतलब ये है Tokan. ओके, अब सुनने में ये आ रहा है कि शिबा अपनी खुद की ब्लॉकचेन लेके आ रहा है शिबेरियम के नाम से, तो वो आ जाता है और पूरा का पूरा जो अपना डाटा है वो उसके ऊपर डिप्लोड कर देता है पूरी तरह से, और वो फिर अपने यहाँ पे आप देखेंगे कि शिबा इनु यहाँ पे Tokan की जगह यहाँ पे Coin आ जाएगा। कैसे? जैसे पहले हमने चेक किया बीएनबी, बीएनबी पहले इथेरियम की ब्लॉकचेन पे रन करता था, वो इथेरियम की ब्लॉकचेन को यूज करता था ट्रांजैक्शन के लिए। तो हम बीएनबी पे जाके चेक करते हैं ना, तो यहाँ पे अभी तो Coin आ रहा है क्योंकि उसने बाद में अपना ब्लॉकचेन बना लिया बाइनेंस स्मार्ट चेन के नाम से, तो ये Coin आ गया। लेकिन पहले ये इथेरियम की ब्लॉकचेन को यूज करता था, पहले था ये Tokan. तो इस तरह से आप Coin वर्सेस Tokan में डिफरेंस पता लगा सकते हैं। ओके, होप क्लियर हुआ होगा Tokan वर्सेस Coin, कौन सा Coin है कौन सा Tokan है। तो आप इस तरह से आप अभी एजुकेट हो सकते हैं, अपनी जो टीम है उसको भी एजुकेट कर सकते हैं। होप दोस्तों क्लियर हुआ होगा। काफी दोस्तों का ये क्वेश्चन था कि Coin वर्सेस Tokan में डिफरेंस क्या होता है और कौन कौन से ऐसे Coin है, इक्कीस हजार Coin है, उनको हम कैसे चेक करें कि ये Coin है कि Tokan है, उनका कौन सा प्रोजेक्ट है, कौन सी ब्लॉकचेन है, ये चेक करें। तो यहाँ पे हम बीएनबी पे आ रहे हैं तो यहाँ पे चेक कर सकते हैं पूरा डिटेल, Coin मार्केट कैप, यहाँ पे वॉल्यूम कितना, सर्कुलेटिंग सप्लाई कितनी है, ये पूरा आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ओके, और अगर जाएं हम इनकी आ, ये वेबसाइट है, website पे भी जाके पूरा चेक आप यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे ही website पे क्लिक करते हैं तो इसका पूरा डिटेल आ जाएगा। इस तरह से आप इसके कौन सी टेक्नोलॉजी, कौन क्या किस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं वो भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं इनका अलग अलग तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो भी प्रोजेक्ट है, जो भी Coin है, वो किस टेक्नोलॉजी पे काम कर रहा है, कौन सी ब्लॉकचेन है उसकी, और वो Coin है कि Tokan है। ओके, तो इस तरीके से आप दोस्तों आप अपना जो है सर्च कर सकते हैं, अपनी जो इंफॉर्मेशन है वो ले सकते हैं। ओके, होप दोस्तों आपको प्रोजेक्ट और ये वीडियो अच्छा लगा होगा जो मैंने यहाँ पे आपको क्लियर करके बताया है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।